पाकस्तान दे पहले दस्तार तारी सिख न्यूज एंकर ने एक वर फिर इतिहास राचदियां पाकस्तान विच काटगिनती सिख पाई चरेदा मान वदाया है इस वार हर्वी सिंग ने नैशनल प्रेस कलब इसलामाबाद दी परबंद की कमेटरी विच था मणाई है पाकस्तान विच नैशनल प्रेस कलब इसलामाबाद दी परबंद की कमेटरी दियां बीतिय दिनी चोणा हुई है इनना चोणा विच पहला पाकस्तानी सिख मेंबर चुणा गया है जिस दा नाम हर्मी सिंग है अते मुकाबला काफी सक्त रहा है उन्हा कहा कि पाकस्तान दा सब तो वड़ा प्रेस कलब है इस विच इसाई अते हिंदो काटगिन्थी पाई चारे विचों कई वार मेंबर बनेहन पर सिखा में लों पहली वार एच चोन लड़ी गई सी अते चोन फिलहाल सफर रही है अते उन्हाने जित हासल कीती है 30 साल दा हे सिख न्यूज एंकर हर्मीर सिंग उर्दू चैनल पबलिक न्यूज नाल नवे एंकर बजों ब्रेक पाउंदी पेशकश्तो बाद सुर्ख्यां विच आ गया सी अजहे समय विच जदो पाकस्तान विच काटगिन्थी आपने हकानी लाड़ रहिया संता गलोबल परवार पाकस्तान विच आपनी कौम नूं माण मैसूस करवाना चाओं दे हना उन्हा कहा के इसलामाबाद प्रेस कलाब एक परमुख मंच है जित्तों मैं पाकस्तान दे मंत्राले नाल काटगिन्थी मुद्दे उठा सकता हां नियूज एंकर दे ताओर ते पहले पगडी तारी सिक होन दे एतिहास नूं लिखन तो बाद मैं खोश हां के अजाज पत्तरकार पैनल तो हुन प्रेस कलाब विच चुणया गया हां अधिया जहा करनवाडा मैं पहला सिक हां हरमीत ने उर्दू युनिवरस्टी कराची तो पत्रकारी विच मास्टी कीती है और चौंदा है कि उस दा दो सला बेटा हर्मन वीर सिंग शुरू तो ही सिख तरमदी पलना करे उन्हाने कहा कि पागणे मेरी शक्सियत नूं सिर्फ वदाया है बलके मैंनू पीड़ विच मैसूस करवाया है मैनू वक्री पशान देती है उन्हादा कहना है कि मैनू कई वार मैसूस हुंदा है कि मेरे माप्या ने मैनू बजपन तो ही सिखी सुरूप क्यों नहीं देता उसनू अफसोस है कि वीजा पबंदिया कार्ण उसनू कदे भी दर्बार सहा विके मत्था टे उस वेड़े काफी चर्चा विच आयसन जदो पाकस्तान विच पहले सिख न्यूज एंकर वज़ो उन्हाने आपनी नौकरी जुआन कीती सी उस तो बाद उन्हादे नाब दी काफी चर्चा होई सी फिलहाल पाकस्तान विच पतर कारां दे एक वड़े मंच दी नुमायन की कारदयां वो आपने पाईचारे दे मुद्दे थे प्रमुकता ना रख सकंगे ए आपने आप विच ही पाकस्तान चो वास्दे काटगिन ती सिख पाईचारे दी वड़ी उबलाब्दी है कर दो कर दो